नमस्कार दोस्तों, हमने कवि और रचनाकारों के अंतर्गत सबसे पहले वीर गाथा काल, भक्ति काल, रीति काल, उसके बाद आधुनिक काल में सबसे पहले भारतेंदु युग, फिर द्विवेदी युग की परिचर्चा की। अब हम परिचर्चा करेंगे छायावाद युग की। छायावाद युग का समयकाल है 1918 से 1936। पहले छायावादी काव्य संकलन जयशंकर प्रसाद के झरना का प्रकाशन 1918 में हुआ। कामायनी का लेखन पूर्ण हुआ। आमुख की तिथि थी इसकी 1935। जयशंकर प्रसाद का जीवन काल है 1890 से उन्नीस एक बात कहना चाहूँगा मित्रों, हिंदी के जितने भी बड़े रचनाकार हुए हैं, लगभग बहुत ही अल्प आयु हुए हैं, चालीस साल के अंदर अंदर ही गुजर गए हैं, जिसमें भारतेंदु हरिश्चंद्र, बाल मुकुंद गुप्त या जयशंकर प्रसाद ही हों, सबने बहुत ही कम जीवन पाया है। अगर यही एक सामान्य व्यक्ति की जो भी उम्र होती है, सत्तर अस्सी साल इतनी उम्र मिलती, तो आज हिंदी साहित्य को किसी भी पाश्चात्य साहित्य की ओर देखने की ज़रूरत ही ना पड़ती, उल्टे पाश्चात्य साहित्य हिंदी साहित्यकारों की नकल कर रहा होता। चलिए आगे जयशंकर प्रसाद जी के बारे में जानते हैं। 1890 से उन्नीस सौ सैंतीस इन्होंने काव्य जो रचित चित्राधार ब्रजभाषा कविताएँ 1918, प्रेम पथिक ब्रजभाषा रूप 1909, खड़ी बोली 1914, झरना 1918, आँसू 1925, लहर 1935, कामायनी 1937, कामायनी का पांडुलिपि संस्करण 1971 इनके मृत्यु के बाद किसी ने निकाला था। नाटक राज्यश्री इनका था 1915 पहला नाटक, अजातशत्रु 1922, स्कंदगुप्त 1928, चंद्रगुप्त मौर्य 1931, ध्रुव स्वामिनी 1933, उपन्यास कंकाल उन्नीस सौ उनतीस, तितली उन्नीस सौ चौंतीस, इरावती अपूर्ण मरणोपरांत इसका प्रकाशन हुआ 1940 में। कहानी पाँच है इनकी, पाँच संकलनों के अंतर्गत प्राय सत्तर कहानियाँ उपलब्ध हैं। निबंध, काव्य और कला तथा अन्य निबंध मरणोपरांत प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ उनतालीस में। अब आते हैं निराला अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ इकसठ, इनके काव्य हैं अनामिका प्राचीन 1923, इन्होंने अनामिका का संशोधित रूप लिखा जो कि उन्नीस सौ अड़तीस में था। परिमल उन्नीस सौ उनतीस, गीतिका 1936, तुलसीदास 1938, कुकुरमुत्ता 1942, अणिमा 1943, बेला 1946, नए पत्ते 1946, अर्चना 1950, आराधना उन्नीस सौ तिरपन, गीता गुंज उन्नीस सौ चौवन, सांदे काकली मरणोपरांत प्रकाशन हुआ इसका उन्नीस सौ उनहत्तर में। उपन्यास इनके थे अप्सरा 1931, अलका 1933, प्रभावती 1936, निरूपमा उन्नीस सौ सैंतीस, चोटी की पकड़ 1946, काले कारनामे 1950, कहानी लिली 1930, सुकुल की बीवी 1941, संस्मरण जीवनी कुल्ली भाट उन्नीस सौ उनतालीस, बिल्लेसुर बकरिया 1942, समीक्षा रविंद्र कविता कानन पंत और पल्लव 1928। फिर आते हैं सुमित्रा नंदन पंत, जिनका जीवन काल है 1900 से 1977। इन्होंने पल्लव लिखी 1926 में, वीणा 1927, गुंजन 1932, युगांत 1936, युगवाणी उन्नीस सौ उनतालीस, ग्राम्या 1940, स्वर्ण किरण उन्नीस सौ सैंतालीस, स्वर्ण धूलि उन्नीस सौ सैंतालीस, युगपथ उन्नीस सौ उनचास, उत्तरा उन्नीस सौ उनचास, अनिमा अंतिमा या अणिमा उन्नीस सौ पचपन, वाणी उन्नीस सौ अट्ठावन, कला और बूढ़ा चाँद उन्नीस सौ उनसठ, लोकायतन उन्नीस सौ चौंसठ, सत्यकाम उन्नीस सौ पचहत्तर, नाटक तथा काव्य नाटक ज्योत्सना उन्नीस सौ चौंतीस, रजत शिखर उन्नीस सौ बावन, शिल्पी उन्नीस सौ बावन, उपन्यास हार रचनाकाल 1916 से 17, 1916-17 में लिखा गया था उपन्यास ये हार। प्रकाशन 1960, कहानी पाँच कहानियां इनकी 1936 में, आलोचना गद्यपथ उन्नीस सौ तिरपन, शिल्प और दर्शन 1961, छायावाद पुनर्मूल्यांकन 1965, आत्मकथा इन्होंने लिखी साठ वर्ष एक रेखांकन 1960 में। महादेवी वर्मा आती हैं अब 1907 से लेके उन्नीस सौ सतासी। कविता निहार 1930, रश्मि 1932, नीरजा 1934, सांध्य गीत 1936, दीप शिखा 1942, प्रथम आयाम ब्रजभाषा तथा खड़ी बोली में आरंभिक काव्य उन्नीस सौ चौरासी, रेखा चित्र संस्मरण अतीत के चलचित्र 1941, स्मृति की रेखाएँ 1943, पथ के साथी उन्नीस सौ छप्पन, निबंध है इनके श्रृंखला की कड़ियाँ उन्नीस सौ बयालीस, क्षणदा उन्नीस सौ छप्पन, आलोचना साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध गंगा प्रसाद पांडे द्वारा ये संपादित है उन्नीस सौ बासठ में। अब बारी आती है प्रेमचंद जी की 1880 से 1936। प्रेमचंद जी के उपन्यास हैं सेवा सदन उन्नीस सौ सेवा सदन उन्नीस सौ अठारह, वरदान 1921, प्रेमाश्रम 1922, रंगभूमि 1924, कायाकल्प 26, निर्मला 27, प्रतिज्ञा 29, गबन इकतीस, कर्मभूमि 32, गोदान 36, मंगलसूत्र जो कि अपूर्ण रहा, मरणोपरांत इसका प्रकाशन हुआ 1948 में। कहानी इनकी सप्त सरोज ये 1917 में, मानसरोवर ये आठ भागों में है जिसमें 300 कहानियां संकलित हैं। संग्राम 1923, करबला 1924, पत्रकारिता माधुरी 1928 से 31, हंस 1930, जागरण 1932, आलोचना साहित्य का उद्देश्य उन्नीस सौ चौवन, चंद्र शर्मा गुलेरी अठारह सौ तिरासी से 1922, कहानी सुखमय जीवन 1911, बुद्धू का कांटा उसने कहा था, इसका देखिए चंदर गुरु शर्मा गुलेरी की तीन कहानियां हैं जिसको अभी यूएसबी अगर बोल देंगे यूएसबी तो ये याद हो जाएंगी। सुखमय जीवन यू से आ, आ, उसने कहा था उन्नीस सौ पंद्रह, ठीक है। फिर एस से सुखमय जीवन उन्नीस सौ ग्यारह, फिर बुद्धू का कांटा बी। लेकिन क्रम के अनुसार सुखमय जीवन सबसे पहली कहानी है। निबंध है इनके विक्रम और विक्रमोर्वशी की मूल कथा 1905, अमंगल के स्थान में मंगल शब्द 1915, पत्रकारिता समालोचक 1902, रामचंद्र शुक्ल अठारह सौ चौरासी से 1941। निबंध चिंतामणि भाग एक उन्नीस सौ उनतालीस, भाग दो उन्नीस सौ पैंतालीस, कहानी ग्यारह वर्ष का समय, सरस्वती 1903, कविता मधुस्रोत, कविताओं का संकलन उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित, आलोचना गोस्वामी तुलसीदास 1923, जयसी ग्रंथावली की भूमिका 1924, भ्रमर गीत सार 1925, रसमीमांसा उनचास, इतिहास लिखा इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास मूल रूप हिंदी शब्द सागर की प्रस्तावना के रूप में उन्नीस सौ उनतीस में, संशोधित संवर्धित रूप 1940 में। अनुवाद अंग्रेजी तथा बंगला से काव्य, उपन्यास, आलोचना और विविध ज्ञान विषयक ग्रंथों का अनुवाद। इसमें प्रमुख है विश्व प्रपंच, रिडल ऑफ द यूनिवर्स का अनुवाद 1920, शशांक राखाल दास बंदोपाध्याय कृत उपन्यास का अनुवाद 1922, बुद्ध चरित लाइट ऑफ एशिया नामक काव्य का अनुवाद काव्य भाषा शीर्षक मौलिक भूमिका सहित 1922, संपादन हिंदी शब्दसागर 1923, नंद दुलारे वाजपेयी 1906 से सड़सठ। इनकी आलोचना है हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी 1945 में, आधुनिक साहित्य 1950 में, नया साहित्य नए प्रश्न 1955 में, आधुनिक काव्य रचना और विचार उन्नीस सौ बासठ में। भगवती चरण वर्मा 1930 से उन्नीस सौ इक्यासी। इनके उपन्यास चित्रलेखा उन्नीस सौ चौंतीस, तीन वर्ष उन्नीस सौ छत्तीस, टेढ़े मेढ़े रास्ते उन्नीस सौ छियालीस, अपने खिलौने सत्तावन, भूले बिसरे चित्र उनसठ, सामर्थ्य और सीमा बासठ, रेखा उन्नीस सौ चौसठ, सबई नचावत राम गुसाई सत्तर, कहानी इंस्टॉल इंस्टॉलमेंट उन्नीस सौ छत्तीस, दो बांके उन्नीस सौ अड़तीस। कविता है इनकी प्रेम संगीत उन्नीस सौ सैंतीस और मानव 1940। रामकुमार वर्मा 1905 से लेकर 1990 तक। इनकी कविता अंजलि 1930, चित्ररेखा 1935, एकलव्य अट्ठावन, एकांकी संग्रह पृथ्वीराज की आंखें छत्तीस, रेशमी टाई इकतालीस, चारुमित्रा उन्नीस सौ बयालीस। इन्होंने इतिहास जो लिखा वो हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा उन्नीस सौ अड़तीस में। फिर आते हैं हरिवंश राय बच्चन 1907 से। इन्होंने कविता लिखी खयाम की, इनका निधन शायद 2004 में हुआ है। कविता खयाम की मधुशाला 1935, मधुशाला 1935, मधुकलश सैंतीस, निशा निमंत्रण अड़तीस, एकांत संगीत उनतालीस, सतरंगिनी 1945, मिलन यामिनी पचास, आरती अंगारे अट्ठावन, आत्मकथा इन्होंने चार लिखी हैं। क्या भूलूं क्या याद करूं उनहत्तर, नीड़ का निर्माण सत्तर, प्रवास की डायरी इकहत्तर और बसेरे से दूर सतहत्तर, दस द्वार से सोपान तक उन्नीस सौ पचासी में। तब इन्होंने पांच भागों में आत्मकथा लिखी है। फिर आते हैं रामधारी सिंह दिनकर जी 1908 से उन्नीस सौ चौहत्तर। इनकी कविताएं हैं रेणुका पैंतीस, हुंकार उनतालीस, कुरुक्षेत्र छियालीस, रसमृति बावन, दिल्ली चौवन, उर्वशी इकसठ, परशुराम की प्रतीक्षा उन्नीस सौ तिरसठ, आत्मा की आंखें चौंसठ, आलोचना और विचार साहित्य में इन्होंने संस्कृत के चार अध्याय लिखे उन्नीस सौ छप्पन में। पंत प्रसाद और मैथिली शरण गुप्त इन्होंने लिखा उन्नीस सौ अट्ठावन में। शुद्ध कविता की खोज इन्होंने उन्नीस सौ छाछठ में लिखी। दोस्तों इसी के साथ छायावाद का युग समाप्त होता है। अब हम अगले युग प्रगति और प्रयोगवाद के बारे में चर्चा करेंगे, वो अगले वीडियो में। आप इन इस पूरी सीरीज को देखें, देख लेंगे तो आपको एग्जाम में बहुत फ़ायदा मिलेगा। लगभग आधा पेपर आपका इसी चार पांच वीडियो में से आ जाएगा। इसलिए इसलिए आप इस वीडियो को देखें और मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी ये वीडियो देखने की सलाह दें, क्योंकि मेरा दावा है कि पूरे यूट्यूब पे आपको इस तरह का कंटेंट एक साथ कहीं नहीं मिलेगा। धन्यवाद, शुभ रात्रि, जय हिंद।